Hello students, welcome back to NEET Studentkhabri. I am Lisha Thakur और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12th class के बाद अगर आपको बायो की फील्ड में आगे अपना करियर बनाना है तो आप क्या-क्या कर सकते हैं। वेदर आपने यहाँ पे NEET दिया है तो आप क्या कर सकते हैं, क्या ऑप्शंस हैं आपके पास। अगर आपने NEET का एग्ज़ाम नहीं दिया है किस वजह से, आप उसके बाद क्या ऑप्शंस हैं आपके पास, क्या कर सकते हैं, डिग्रीज, डिप्लोमाज, जो भी आपके पास सारे के सारे जो ऑप्शंस हैं, कन्वेंशनल, नॉन कन्वेंशनल, सारे के सारे हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो बायो फील्ड में अगर अपना करियर बनाना चाहते हो तो वीडियो को देखते रहो, मैं सारी की सारी जानकारी आज आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं कोर्सेज आफ्टर बायो इन मतलब 12th class के बाद आप कौन से कौन से कोर्सेज यहाँ पे कर सकते हैं। सबसे पहला, सबसे ज़्यादा कॉमन, बच्चों के सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला, सबसे ज़्यादा जो बच्चे और पेरेंट्स सब चाहते करना, वो है हमारे पास MBBS। यहाँ पे bachelor of medicine and bachelor of surgery MBBS सब बच्चे करना चाहते हैं। अगर आपने NEET का एग्ज़ाम दिया है तो उसके बाद आप ये कोर्स को कर सकते हैं। अगर आपके अच्छे मार्क्स आए हैं तो आपको यहाँ पे इंडिया में अच्छे गवर्नमेंट प्राइवेट कॉलेजेस यहाँ पे मिल जाने वाले हैं। लेकिन अगर आपने NEET का एग्ज़ाम दिया है और उतने अच्छे मार्क्स आपके नहीं आ पाए हैं, तभी भी अगर आप MBBS ही परस्यू करना चाहते हैं तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन यहाँ पे आपके लिए रह सकता है MBBS abroad. यहाँ पे आप दूसरी किसी कंट्री में जाके MBBS pursue कर सकते हैं। वहाँ पे फ़ायदा ये रहता है बेसिकली कि अगर आपने NEET का एग्ज़ाम दिया है एंड आपने बस क्वालिफाइंग मार्क्स लाए हैं, आप बस पास हो गए NEET में, तो भी आप यहाँ अब्रॉड कंट्रीज़ में यहाँ पे MBBS वाला कोर्स जो आपका फेवरेट है अगर, तो आप उसको परस्यू यहाँ पे कर सकते हैं। चीपेस्ट कंट्री से आप यहाँ पे MBBS कर सकते हैं अब्रॉड से। अगर आपको ज़्यादा जानकारी नहीं है, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन्स रहते हैं बच्चों को कि कौन सी कंट्री में जाके करना चाहिए अब्रॉड से, या फिर मतलब बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन और ये सब प्रोसेस में उलझे रहते हैं बच्चे, उस सबको बहुत ही आसान बना दिया है हमारी स्टूडेंट खबरी की टीम ने। नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म में आप उसको जाके फिल करिए, सारी की सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। MBBS abroad आप यहाँ कर सकते हैं विदाउट एनी कुछ भी फीसेस के अलावा, मतलब जो भी डॉक्यूमेंटेशन फ़ीस, ये फ़ीस, वो फ़ीस, वो सब होती है, कुछ भी आपसे चार्ज नहीं की जाएगी। एंड आपको MBBS abroad अपना करने में फुल सपोर्ट एंड हेल्प यहाँ पे मिलने वाली है स्टूडेंट खबरी की टीम से। तो आप जाइए एंड प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म को फिल कर दीजिए अगर आप सोच रहे हैं यहाँ पे MBBS abroad से करने का। तो चलिए नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन जो है वो देख लेते हैं। BDS ऑप्शन है, bachelor of dental surgery, dentist वाला जो हमारा कोर्स होता है काफ़ी टाइम से चल रहा है, सभी को ऑलमोस्ट इसके बारे में पता होता है। नेक्स्ट हमारे पास अच्छा जो कोर्सेज हैं वो है आयुष के जो कोर्सेज यहाँ पे गवर्नमेंट बहुत प्रमोट कर रही है इन कोर्सेज को। हम देखें तो हमारा हो गया BAMS, यानी कि यहाँ पे आयुर्वेदिक मेडिसिन एंड सर्जरी का बैचलर्स, यहाँ पे bachelor of Unani medicine and surgery हमारे पास है यहाँ पे BOMS का, bachelor of homeopathy medicine and surgery हमारे पास है BHMS, And bachelor of naturopathy and yogic sciences B N Y, ऐसे यहाँ पे आप देख सकते हैं। बैचलर ऑफ वेटनरी साइंसेज, यहाँ पे एनिमल हस्बेंड्री, जो हमारे पास काफ़ी सारे लोग के पास आजकल पेट्स होते हैं, बहुत ध्यान रखते हैं लोग अपने पेट्स का, तो आप ये वाला कोर्स भी देख सकते हैं, एक ऑप्शन में रख सकते हैं अपने पास। एंड लास्ट है bachelor of Siddha medicine and surgery, that is B S M S. ये वाला जो कोर्स है ये भी कहीं ना कहीं आयुष कोर्सेज के अंदर आता है, तो ये आप कंसिडर कर सकते हैं। चलिए, अगर आपने without NEET आप देखना चाहते हैं कोर्सेज, NEET का एग्ज़ाम नहीं दे पाए किसी वजह से, लेकिन आपको अपना जो करियर है वो बायो की फील्ड में ही बनाना है, तो कौन से आपके पास ऑप्शंस रह सकते हैं। चलिए, सबसे पहले है बी ओ टी, यहाँ पे बैचलर ऑफ ऑक्यूपेशनल थेरेपी, चार साल का कोर्स है यहाँ पे। अगेन यहाँ पे आपने 12th में अगर पीसीबी लिया था तो उसके बाद टेन प्लस टू के बाद आप ये कर सकते हैं। फ़ीस हम देखें इस कोर्स की तो पर्टिकुलरली अबाउट फोर लाख रुपीस जाती है। एंड एवरेज सैलरी आप इस कोर्स के बाद एक्सेप्ट जो, एक्सपेक्ट जो कर सकते हैं यहाँ पे है वन पॉइंट टू से seven point two lakh per annum. Next हम देखें तो बीएससी, काफ़ी बच्चे इसको चूज़ करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ऑडियोलॉजी एंड स्पीच थेरेपी का पर्टिकुलरली हम देखें तो फोर इयर्स का ये कोर्स होता है। अगेन पीसीएम या पीसीबी अगर आपके पास था 12th में तो आप ये कोर्स को परस्यू कर सकते हैं। फ़ीस हम देखें तो कहीं ना कहीं टेन थाउजेंड से फाइव लाख के बीच में रहती है, डिपेंडिंग अपॉन अब आप कॉलेज कौन सा चूज़ करते हैं, कैसा चूज़ करते हैं। And again average salary package भी यहाँ पे वेरी करेगा कॉलेज टू कॉलेज, आपकी स्किल्स पे भी डिपेंड करता है। यहाँ पे two lakh to seven point five lakh per annum के बीच में रहेगा। नेक्स्ट है बीएससी रेडियोग्राफी में यहाँ पे तीन साल का ये कोर्स है। Again ten plus two with science अगर आपने किया है तो आप ले सकते हैं। अगर हम बात करें फ़ीस की तो यहाँ पे टू लाख से टेन लैक्स तक के बीच में यहाँ पे इसकी कहीं ना कहीं फ़ीस रहती है। एंड सैलरी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं eighty five to eighty five thousand to two lakh per annum के बीच में कहीं ना कहीं स्टार्टिंग सैलरी की अगर हम बात करें यहाँ तो। बीएससी मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी आप कर सकते हैं, तीन साल का कोर्स है। टेन प्लस टू अगेन आपके पास साइंस थी अगर पीसीएम या पीसीबी जो भी, तो आप इस कोर्स को परस्यू कर सकते हैं। फ़ीस हम देखें तो कहीं ना कहीं तीन से चार लाख के बीच में फ़ीस रहती है इस कोर्स की। एंड एवरेज सैलरी पैकेज जो आप एज अ फ्रेशर यहाँ पे कोर्स के बाद एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो वन लाख से सिक्स लाख पर एनम रहती है। अब यहाँ पे डिपेंड करता है आपका क्या कॉलेज था, कैसा कॉलेज था, उसमें भी डिपेंड करता है कि आपने कैसा अपना यहाँ पे स्किल्स इंप्रूव करी हैं, कैसे आपने कॉलेज को सीरियसली लिया है, तो उससे के हिसाब से आपकी सैलरी यहाँ पे लोअर एंड पे भी हो सकती है इसकी, या फिर हायर एंड पे भी हो सकती है स्पेक्ट्रम के।
नेक्स्ट है बीएससी यहाँ पे ऑप्थेल्मिक यहाँ पे टेक्नोलॉजी का तीन साल का कोर्स है, टेन प्लस टू के बाद आप कर सकते हैं। फीस हम देखें तो टू लाख से सिक्स लाख के बीच में है एंड अगर हम देखें तो टू लाख से नाइन लाख पर एनम के बीच का कहीं ना कहीं आप एवरेज पैकेज एक्सपेक्ट यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखें तो है बीएससी यहाँ पे अलाइड हेल्थ सर्विसेज के अंदर फोर इयर्स का कोर्स है ये पूरा, टेन प्लस टू के बाद आप कर सकते हैं सारे के सारे कोर्सेज को इनको एंड टू पॉइंट सिक्स से फोर लाख के बीच में कहीं ना कहीं फीस रहेगी इस कोर्स की। BSc in critical care and critical care technology over है, you can see तीन साल का ये कोर्स है एंड फीस आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इसकी वन पॉइंट टू से थ्री पॉइंट फाइव लाख पर एनम के बीच में कहीं ना कहीं यहाँ पे, नहीं पूरे कोर्स की यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली फ़ीस रहेगी इस पर्टिकुलर कोर्स की and I N R two point two lakh per annum आपका जो सैलरी पैकेज है आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखें तो BSc in dialysis therapy. अच्छा, डायलिसिस थेरेपी भी मतलब आप देख सकते हैं काफ़ी सारे अलग-अलग टाइप के यहाँ पे कोर्सेज हैं, हैं सब बायो फील्ड से रिलेटेड, क्योंकि अगर आपको बायो फील्ड से रिलेटेड ही आगे कुछ करना है तो उसी से रिलेटेड है, बट अगेन अपने आप में काफ़ी कॉम्प्लेक्स और अलग-अलग टाइप के कोर्सेज हैं। हम यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि डायलिसिस थेरेपी का कोर्स है, तीन साल का ही कोर्स है। यहाँ पे फीस इसकी रहती है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से लेके थ्री लाख के बीच कहीं ना कहीं। एंड अगर हम एवरेज सैलरी देखें तो यहाँ पे टू पॉइंट फोर से three point four lakh per annum starting में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी सभी की मैं बता रही हूँ जो स्टार्टिंग पैकेजेस हैं, लेकिन अगर आप अपनी स्किल्स को यहाँ पे अपग्रेड करते रहते हैं, बाकी लॉट से बेटर आप निकलते हैं, तो अगेन आपकी सैलरी ज़्यादा हो सकती है यहाँ पे। नेक्स्ट हम देखते हैं BSc in nuclear medicine, यहाँ पे थ्री इयर्स का कोर्स है। हम देखें तो I N R two lakh से लेके फाइव लाख तक के बीच में इसकी कहीं ना कहीं फ़ीस रहती है एंड वन पॉइंट एट लाख का पैकेज आप स्टार्टिंग में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कुछ और ऑप्शन है हमारे पास। BSc in operation theatre technology, तीन साल का अगेन कोर्स है। यहाँ पे I N R five thousand से लेके टेन लाख तक आप देख सकते हैं कितना बड़ा यहाँ पे स्पेक्ट्रम डिफरेंस है यहाँ पे फीस में। फाइव थाउजेंड भी फीस हो सकती है यहाँ पे, टेन लाख भी फीस हो सकती है। डिपेंड करता है कौन सा कॉलेज आप चूज़ करते हैं, कहाँ पे ये कॉलेज है, क्या लेवल है उस कॉलेज का, ये सब आप देख सकते हैं। एंड एवरेज सैलरी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं two to ten lakh per annum के बीच में कहीं ना कहीं। नेक्स्ट है बीएससी न्यूक्लियर मेडिसिन, यहाँ पे तीन साल का कोर्स है एंड फोर से फाइव लाख के बीच में इसकी रहती है fees and two to nine lakh per annum कहीं ना कहीं पैकेज रहता है।
बीएससी यहाँ पे रेस्पिरेटरी थेरेपी एंड टेक्नोलॉजी का हम देखें तो तीन साल का कोर्स है, टू टू फोर लाख फीस रहती है करीबन, एंड टू लाख से लेके फिफ्टीन लाख पर एनम तक कहीं ना कहीं यहाँ पे आपकी स्टार्टिंग सैलरी रह सकती है। BSc in critical care technology यहाँ पे आप देख सकते हैं। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन साल का कोर्स है एंड 1.25 से 3.5 लाख तक कहीं ना कहीं इसकी फ़ीस जो है वो रहेगी। एंड अगर हम देखें जो आपका एवरेज पैकेज है तो वो फोर से लेके सिक्सटीन लाख पर एनम तक कहीं ना कहीं रह सकता है स्टार्टिंग में। नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं यहाँ पे कुछ और कोर्सेज, जैसे कि बैचलर्स ऑफ फिजियोथेरेपी यहाँ पे, बैचलर्स इन एनेस्थेसियोलॉजी यहाँ पे, इंटेंसिव केयर टेक्नोलॉजी आप देख सकते हैं, ऑडियोमेट्रिक टेक्नोलॉजी में बैचलर्स कर सकते हैं आप। यहाँ पे बैचलर्स के सारे सारे हम देख रहे हैं, ऑप्थेल्मिक टेक्नोलॉजीज आप देख सकते हैं, पब्लिक हेल्थ में आप कर सकते हैं अपनी बैचलर्स जो है, ऑडियोलॉजी स्पीच लैंग्वेज थेरेपी आप देख सकते हैं, फिजिशियन असिस्टेंटशिप यहाँ पे ट्रेनिंग आप ले सकते हैं अपनी बैचलर्स में जो है वहाँ पे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोस्थेटिक्स वगैरह में भी अपनी बैचलर्स जो है आप यहाँ पे कर सकते हैं। और भी आपके पास कुछ ऑप्शंस हैं, रिहैबिलिटेशन थेरेपी, काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट आपके मतलब वर्ल्ड आपका बदलने वाला है अगर आप इन कोर्सेज को लेते हैं। देखिए रिहैबिलिटेशन थेरेपी एक अलग ही मतलब आप दुनिया में यहाँ ट्रांसफ़र हो जाएंगे। यहाँ पे बीएससी एनाटॉमी में आप कर सकते हैं, ब्लड बैंकिंग टेक्नोलॉजी में आप कर सकते हैं अपनी BSc, blood transfusion technology again जो हमने डायलिसिस कोर्स को देखा था उससे कहीं ना कहीं रिलेटेड है, but it's not exactly that. Blood transfusion technology यहाँ पे आप देख सकते हैं। कार्डियक टेक्नोलॉजी में आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना जो बीएससी है, BSc in cardiovascular technologies, BSc dialysis technologies आप देख सकते हैं, and emergency and critical care technologies यहाँ पे आप देख सकते हैं। इमरजेंसी रूम्स में जो बैठते हैं ना लोग, मतलब आप चूज़ कर सकते हैं, बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस हैं आपके पास। हम देखें तो आपके पास देखिए और काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। बीएससी एंडोस्कोपी में आप कर सकते हैं, यहाँ पे जेनेटिक्स में कर सकते हैं, मेडिकल इमेजिंग टेक्नोलॉजी, काफ़ी सारी देखिए नई टेक्नोलॉजीज़ भी आ रही हैं तो उनके भी जो कोर्सेज हैं वो ऐड होते जा रहे हैं, आप उनमें भी देख सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट है यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑर्थोपेडिक टेक्नोलॉजी में आप देख सकते हैं, मेडिकल लैबोरेटरी टेक्नोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी आप कर सकते हैं यहाँ पे, medical record science and health information management, ये कहीं ना कहीं मैनेजमेंट सिस्टम, इसमें आप बीएससी कर सकते हैं अपनी।
Nuclear medicine and radiotherapy technologies आप देख सकते हैं यहाँ पे, operation theatre and anaesthesia technologies आप देख सकते हैं, paramedical technology, perfusion technology, physiology यहाँ पे आप देख सकते हैं, रेडियोलॉजी एंड इमेजिंग टेक्नोलॉजी आप देख सकते हैं यहाँ पे, BSc in radiotherapy technology and respiratory care technology. तो ये देखा आपने, इतने सारे, काफ़ी सारे कोर्सेज थे, बहुत सारे आपके पास यहाँ ऑप्शंस हैं। अगर आपने NEET का एग्ज़ाम नहीं भी दिया है तो काफ़ी सारे आपके पास ऑप्शंस हैं। अगर आपको बायो की फील्ड में ही आगे अपना करियर बनाना है, डॉक्टर्स से रिलेटेड काम करने हैं, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। हम देख लेते हैं अब यहाँ पे what are other common medical career options after class 12th। यहाँ पे apart from the already discussed options, हमने बहुत सारे ऑलरेडी ऑप्शंस देखे, उसके अलावा भी आपके पास यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। हम देख लेते हैं। बैचलर्स जो है अपनी 12th के बाद आप कर सकते हैं अपनी यहाँ पे <coughs> ऑक्यूपेशनल थेरेपी के अंदर, यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी के अंदर कर सकते हैं, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के अंदर अपना जो बीटेक है वो आप यहाँ पे परस्यू कर सकते हैं। Bachelors of science in microbiology, यहाँ non clinical you can do over है। Bachelors of science in cardiac और cardiovascular technology you can pursue. Bachelor of respiratory therapy you can do. And हम देखें साइकोलॉजी का आप कर सकते हैं बैचलर्स, बी ए यानी कि यहाँ पे बैचलर ऑफ आर्ट्स आप कर सकते हैं in health care management over है। ठीक है, आगे हम देखें तो डिप्लोमा कोर्सेज को देख लेते हैं कुछ। यहाँ पे हमने डिग्री कोर्सेज को देख लिया, बीएससी, बीए वगैरह। हम यहाँ पे डिप्लोमाज भी देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे डिप्लोमाज हैं। फिजियोथेरेपी आजकल बहुत मतलब ऐसे कॉमन होता जा रहा है, हर किसी को होती है नेक प्रॉब्लम्स, बैक प्रॉब्लम्स, मतलब आप देख सकते हैं काफ़ी सारे जो डिप्लोमाज हैं यहाँ आप कर सकते हैं। ब्लड बैंक टेक्नीशियन हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे के सारे सैनिटरी इंस्पेक्टर, सबके आप डिप्लोमाज यहाँ पे, जिसमें भी आपको यहाँ पे इंटरेस्ट आ रहा है वो डिप्लोमाज आप परस्यू कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमने डिस्कस कर लिया, बहुत सारे ऑप्शंस हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। MBBS इकलौता एक ऑप्शन नहीं होता है, लेकिन अगर आपको फिर भी MBBS ही करना है कम मार्क्स में भी, तो अब्रॉड से भी आप परस्यू कर सकते हैं, वो भी मैंने आपको बताया। Profile Analysis Form नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अगर आपको MBBS Abroad से करना है तो उसको जाइए एंड फिल करिए। बाकी भी बहुत ऑप्शन हैं आपके पास, तो बिल्कुल भी ऐसे ना बॉक्स में बंद नहीं होना है। अगर अच्छे मार्क्स नहीं भी आए NEET में या किसी वजह से अगर NEET एग्ज़ाम नहीं भी दे पाए हो यहाँ पे, तो ऐसे लाइफ ख़त्म नहीं हो जाती। बहुत सारे ऑप्शन हैं, बहुत सारे एवेन्यूज़ खुल चुके हैं। जिस तरीके से टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, एआई आ रहा है, सब कुछ चेंज हो रहा है, बहुत कोर्सेज भी बढ़ रहे हैं और कोर्सेज के अलावा भी बहुत चीज़ें बढ़ रही हैं। यहाँ पे आप बहुत कुछ कर सकते हैं। अपने ऑप्शंस को खुला रखिए, अच्छे से चूज़ करिए, एंड अच्छे से डिग्रीज, डिप्लोमास जो भी आपको करना है यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी कुछ भी हेल्प लगे, कुछ भी डाउट्स हों तो कमेंट सेक्शन में आप कर सकते हैं। And do not forget to like, share and subscribe.
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.